नमस्कार, मेरा नाम है रवि, आपका स्वागत करता हूं arthvardhan चैनल में। अगर आपको Google, Microsoft, Apple, Facebook, PepsiCo जैसी वर्ल्ड की जानी मानी कंपनीज में अगर आपको इन्वेस्टमेंट करना है म्यूचुअल फंड के थ्रू, तो आपको इस वीडियो को पूरा देखना चाहिए। ICICI prudential mutual fund अपना एक नया NFO launch करने जा रहा है, जो कि है NASDAQ 100 index fund. इस फंड की पूरी जानकारी लेने से पहले हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि nasdaq होता क्या है। जैसे इंडिया में एनएसई है और बीएसई। एनएसई का फुल फॉर्म है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज और बीएसई का फुल फॉर्म है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। उसी तरीके से अमेरिका में है nasdaq और एनवाईएसई। एनवाईएसई का मतलब है न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज। जैसे इंडिया में नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का एक इंडेक्स है जिसको कहते हैं हम निफ्टी 50। उसी तरीके से अमेरिका में इंडेक्स है जिसको बोलते हैं nasdaq 100। जैसे निफ्टी 50 में 50 स्टॉक्स होते हैं, उसी तरीके से nasdaq में 100 स्टॉक्स हैं। nasdaq 100 में कौन से स्टॉक्स है वो मैंने यहाँ पे स्क्रीन में शामिल किए हैं, आप अपने वीडियो को पोस्ट करके यहाँ पे चेक कर सकते हो। कुछ जानी मानी कंपनीज़ के मैं नाम आपको बता देता हूँ, जो कि है Apple, Microsoft, Alphabet जो कि Google की parent company है, Amazon, Facebook, Tesla, Nvidia, Netflix, Intel corporation. अब यहाँ पे नोट करने वाली बात यह है कि nasdaq 100 में टोटल 100 नहीं 102 कंपनीज रहती है। जो दो कंपनीज दो बार रिपीट हुई है वो मैंने यहाँ पे मार्क किया है। पहली है Alphabet और ये दूसरे स्क्रीन में आप देख सकते हो, दूसरी है फॉक्स कॉरपोरेशन जो कि दो बार रिपीट हो रही है। मतलब इस इंडेक्स में टोटल 102 कंपनीज है। nasdaq 100 के सेक्टर एलोकेशन की बात करें तो इस इंडेक्स में मेजर पोर्शन टेक्नोलॉजी सेक्टर से लिए गया है, जो कि है 56.41%। कंज्यूमर सर्विस सेक्टर में 24.9, हेल्थ केयर सेक्टर में है 9.01, कंज्यूमर ड्यूरेबल में है 4.44। इसी थीम के ऊपर बेस्ड मार्केट में ऑलरेडी एक एग्जिस्टिंग ईटीएफ है जो कि है मोतीलाल ओसवाल nasdaq 100 ईटीएफ। इस ईटीएफ की रिटर्न की बात करें तो इस ईटीएफ ने एक साल में 37.8% रिटर्न दिया है, जबकि तीन साल में 27.27, पाँच साल में 28.08, सात साल में 23.6% और जबकि 10 साल में इस फंड ने 25.9% का रिटर्न दिया है। अगर यहाँ पे हम गौर से चेक करें तो हमको यहाँ पे पता चलता है कि इस फंड ने डबल डिजिट में कंसिस्टेंटली बहुत ही शानदार रिटर्न्स दिए हैं, जो कि हम इस फंड से भी अपेक्षा रख सकते हैं। और एक बात मैं आपको बता दूं कि ईटीएफ और म्यूचुअल फंड दोनों अलग प्रोडक्ट्स होते हैं। इनमें एक मेन डिफरेंस मैं आपको बताता हूँ। ईटीएफ में Expense ratio बहुत ही कम रहता है, जबकि म्यूचुअल फंड में Expense ratio ईटीएफ के कंपेरेबली थोड़ा ज़्यादा रहता है।
इस फंड के एनएफओ की डेट्स की बात करें तो ये एनएफओ 27 सितंबर को ओपन हो जाएगा और 11 अक्टूबर को क्लोज हो जाएगा। इस फंड का Benchmark रहेगा NASDAQ 100 टीआरआई और एग्जिट लोड रहेगा 2% का, जो कि फ्यूचर में कम होने की संभावना है। इस फंड के इन्वेस्टमेंट टाइप्स की बात करें तो ये एक ओपन एंडेड फंड है, मतलब आप इस फंड में कभी भी अपने पैसों को लगा सकते हो और कभी भी अपने पैसों को रिडीम कर सकते हो। इस फंड में रेगुलर और डायरेक्ट दोनों ही मोड मिलेंगे। इसमें ग्रोथ और डिविडेंड दोनों ही ऑप्शंस हमको इन्वेस्टमेंट के तौर पे मिलने वाले हैं। अगर हमने अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करना है तो हम S I P, lump sum, S W P और स्ट्रिप चारों मोड में अपना इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। मिनिमम थाउजेंड रुपीज़ से हम लमसम इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं और अगर आपको अपनी एस I P start करनी है तो minimum five hundred rupees per month से आप अपनी एस I P start कर सकते हो। इस फंड का एसेट एलोकेशन इक्विटी पोर्शन में मिनिमम 95% से मैक्सिमम 100% तक का रहेगा और जबकि डेट पोर्शन में मैक्सिमम 5% तक का एक्सपोजर इस फंड में हमको देखने को मिल सकता है। इस फंड के मैनेजर रहेंगे प्रियंका खंडेलवाल, जिनको तीन साल से भी ज़्यादा का एक्सपीरियंस है। प्रियंका खंडेलवाल मैम को इस फंड के अलावा मिक्स कैटेगरी में और भी बहुत सारे फंड को मैनेज करने का एक्सपीरियंस है। अगर इनकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो इन्होंने अपना सीए और सीएस कंप्लीट किया हुआ है। मेरा क्या मानना है इस फंड के बारे में वो मैं आपको बताता हूँ। अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्टमेंट किया है और आपको इंडिया के बाहर इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोच रहे हो तो ये फंड आपके लिए सही है। आपको इस फंड में लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। ये फंड डाइवर्सिफिकेशन के लिए बहुत अच्छा है और वर्ल्ड की टॉप हंड्रेड कंपनीज इसमें शामिल होने के कारण ये एक इन्वेस्टमेंट के लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो। अगर ये वीडियो आपको पसंद नहीं आया तो आप हमको कमेंट करके बता सकते हो कि इस वीडियो का कौन सा पार्ट आपको अच्छा नहीं लगा। Thank you.